Hello students, welcome to Abhipedia. I hope students you are all doing good. तो स्टूडेंट्स आज की हमारी इस क्लास में हम लोग अपना फोकस करेंगे SBI PO exam के ऊपर। और जैसा कि स्टूडेंट्स हम लोग पहले भी काफ़ी सारे current affairs और General Awareness के सब टॉपिक्स पे एमसीक्यू क्लास कर चुके हैं, आज भी हमारा एक सब टॉपिक रहेगा Science & Technology. तो स्टूडेंट्स Science & Technology को फोकस में रख के इस क्लास को एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चंस फॉर्मेट में हम लोग चलाएंगे। जितने भी क्वेश्चन हम लोग करेंगे तो सबसे पहले मैं आपको क्वेश्चन दिखाऊंगा, उसके बाद स्टूडेंट्स कुछ टाइम दूंगा ताकि आप उसको अटेम्प्ट कर सको, उसके बाद उसका आंसर, फिर उसका सोल्यूशन। ठीक है, ठीक है स्टूडेंट्स, तो मेरी तरफ से तो सब ठीक है। शुरू करते हैं हमारी आज के इस क्लास को। स्टूडेंट्स मेरा नाम है Abhinav Joshi। ठीक है, चलते हैं हमारे आज के पहले क्वेश्चन पे। तो स्टूडेंट्स आप लोगों ने सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट करने, आपने एक नोट पैड एक पेन लेकर बैठना, उस तरह से अटेम्प्ट करो। आपने वर्बली अटेम्प्ट करना, वर्बली अटेम्प्ट करो, कमेंट्स में अटेम्प्ट करना, कमेंट्स में अटेम्प्ट करो, पर बहुत ज़रूरी है कि आप सारे के सारे क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करो। ठीक है, आज का स्टूडेंट्स हमारा पहला क्वेश्चन क्वेश्चन है आईआईटी मद्रास की एक रिसर्च टीम ने डेवलप किया है एक ओशन वेव एनर्जी कन्वर्टर। तो जो समुद्र की लहरें हैं ना, उसकी जो एनर्जी है उसको इलेक्ट्रिसिटी में कन्वर्ट किया जा सके, ऐसा एक डिवाइस इन्होंने रिसेंटली आपको डेवलप किया है। पूछा जा रहा है इस प्रोडक्ट का इन्होंने नाम क्या रखा है, क्या इसका नाम है Roshni one, Sutlej one, Indus one या सिंधुजा वन? कोशिश करो, अच्छा क्वेश्चन है। तो आईआईटी मद्रास की टीम के द्वारा जो एक डिवाइस बनाया गया जो बहुत ही रेवोल्यूशनरी है कि सी वेव जो है उस सी वेव से हम लोग इलेक्ट्रिसिटी जनरेट कर सकते हैं। ठीक है, असल में उस डिवाइस का नाम क्या रखा गया ये आपसे यहाँ पर स्टूडेंट्स पूछा जा रहा है। ठीक है स्टूडेंट्स, इस क्वेश्चन का जो बिल्कुल ही सही आंसर है वो है स्टूडेंट्स असल में सिंधुजा वन। मैं आपको इस पर एक आर्टिकल भी दिखा देता हूँ। तो ये आईआईटी मद्रास रिसर्चर्स ने डेवलप किया ओशन वेव एनर्जी कन्वर्टर। ये इलेक्ट्रिसिटी फॉर्मेशन कर सकते हैं सी वेव से। देखो जो समुद्र की वेव्स है ना वो सारा दिन मूव करिए, तो अगर कोई चीज़ मूव करिए मतलब उसमें एनर्जी है, पोटेंशियल एनर्जी है। जैसे आप बहुत तेज से भागोगे अगर और किसी में जाके बजोगे तो अगला इंसान गिर जाएगा, तो एकदम से इतनी एनर्जी कहाँ से आई उसको गिराने की? आपकी बॉडी ने पोटेंशियल एनर्जी अचीव करी भागते भागते। जब पानी डैम में बिल्कुल ऊपर होता है और वहां से पानी को नीचे फेंका जाता है और वो टरबाइन को घुमाने लग जाता है, तो वो कौन सी एनर्जी है? वो पानी की पोटेंशियल एनर्जी है जो काइनेटिक में कन्वर्ट होगी। ठीक है, ठीक है स्टूडेंट्स, नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन है रिसेंटली ना दुनिया की सबसे बड़ी डिफेंस की कंपनीज कौन सी हैं, कहाँ कहाँ से आती हैं, उसकी एक लिस्ट जारी हुई। पूछा जा रहा है कि वो कौन सी कंट्री है जिसने टॉप किया, मतलब वो कौन सी कंट्री है जहां पर सबसे बड़ी एमुनेशन डिफेंस इक्विपमेंट बनाने की कंपनीज एग्जिस्ट करती हैं। क्या दुनिया की सबसे बड़ी डिफेंस की जो कंपनीज है वो जापान में है, यूएस में, चाइना में, रशिया में? तो कहाँ है दुनिया की सबसे बड़ी डिफेंस कंपनीज? कोशिश करो इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने की। मैं आपको ये भी बताऊंगा कि जो दुनिया में 100 सबसे बड़ी डिफेंस की कंपनीज है उसमें क्या कोई इंडियन कंपनी शामिल है या नहीं, ये भी आपको बताऊंगा। ठीक है, ठीक है स्टूडेंट्स, तो इस क्वेश्चन का जो बिल्कुल ही स्टूडेंट सही आंसर है वो है असल में यूएसए। तो स्टूडेंट दुनिया में सबसे ज़्यादा डिफेंस का सामान जिस कंट्री में मैन्युफैक्चर किया जाता है वो है यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका। तो एक मैंने इसे पूरी न्यूज़ बनाई थी, इसमें बताया गया था कि दुनिया की सौ सबसे बड़ी डिफेंस की कंपनीज कौन सी, आपको थोड़ा दिखाता हूँ। इन सौ कंपनीज में दो इंडियन कंपनीज भी शामिल है, एच मतलब हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड और बी एल मतलब भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड, ठीक है। तो अगर आप देखो तो हमने अपनी कंट्री में अब डिफेंस का सामान काफ़ी बनाना शुरू कर दिया, उसकी वजह से हमारी दो कंपनीज भी दुनिया की टॉप हंड्रेड कंपनीज में पहुंच चुकी है। इनके रैंक्स थे, एच एल दुनिया की फोर्टी सेकंड सबसे बड़ी डिफेंस की कंपनी है, बी एल सिक्सटी थर्ड, ठीक है। ठीक है, इंडिया अभी भी डिफेंस का सामान बनाने में हम उतने बड़े प्लेयर नहीं बने, पर हम डिफेंस का सामान मंगवाते बहुत ज़्यादा है। इंडिया, सऊदी अरेबिया दुनिया के सबसे डिफेंस इंपोर्टर्स है जो सामान मंगवाते बहुत ज़्यादा, ठीक है। ठीक है, अब दुनिया में जितना भी डिफेंस का सामान बेचा जाता है उसका आधा सिर्फ यूएस कंपनीज के द्वारा ही बेचा जाता है। सेकंड पे चाइनीज कंपनीज बहुत सारा डिफेंस का सामान बेचती हैं, थर्ड पे यूके की फर्म्स, फिर फ्रेंच फर्म्स और फिफ्थ पे जाके आता है रशिया। दुनिया के टॉप पांच कंट्रीज जहां से सबसे ज़्यादा डिफेंस का सामान बेचा जाता है, यूएस, चाइना, यूके, फ्रेंच और रशिया। और जल्दी आप देखोगे कि इंडिया भी इस लिस्ट में शामिल होगा। हम भी अपनी कंट्री में डिफेंस की मैन्युफैक्चरिंग और डिफेंस का एक्सपोर्ट बढ़ाने की कोशिश पूरी ज़ोरों शोरों पे कर रहे हैं, ठीक है। ठीक है, आगे चलते हैं। ये सारा जो डाटा है ना सिपरी के द्वारा रिलीज किया गया था। सिपरी होता है Stockholm International Peace Research Institute, तो इसका सबका इनिशियल सिपरी बनाता है, ठीक है। ठीक है स्टूडेंट्स, नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत अच्छा क्वेश्चन है, साइंस से जुड़ा हुआ है, कोशिश करो इसको अटेम्प्ट करने की। क्वेश्चन है सनलाइट का जो एक्सपोजर है, मतलब सनलाइट में बैठना या सनलाइट को मतलब एक तरह से मतलब धूप में सिंपली बैठना आपकी बॉडी के लिए अच्छा है, पर उसके पीछे रीजन क्या है, क्यों सनलाइट आप मतलब बहुत ज़्यादा भी नहीं, आप सारा सारा दिन सनलाइट में बैठे रहो वो भी एक सही चीज़ नहीं होगी, पर कुछ कुछ टाइम पे आपको धूप बहुत ज़रूरी है। क्यों? कि जो इंफ्रारेड लाइट आ रही है सन से, ठीक है, वो बैक्टीरिया को बॉडी में किल कर देती है। क्या इससे आपकी रेजिस्टेंस पावर बढ़ती है, मतलब इम्यूनिटी स्ट्रांग होती है? क्या जो पिगमेंट सेल्स है स्किन में वो इससे स्टिमुलेट होना शुरू हो जाते हैं और वो हेल्दी टैन को प्रोड्यूस करते हैं? या अल्ट्रावायलेट रेज जो है सन की वो कन्वर्ट कर देती है स्किन ऑयल को इनटू विटामिन डी। क्या फायदा है, ठीक है, यहाँ पर पूछा रहा है कि क्या फायदा हो रहा है किसी को भी, किसी भी ह्यूमन को धूप में बैठ के, ठीक है। चार ऑप्शन है आपके सामने। इस क्वेश्चन का स्टूडेंट्स बिल्कुल जो सही आंसर है वो है असल में हमारी बॉडी में जब ये अल्ट्रावायलेट रेज जो है ये आके बचती हैं तो स्किन ऑयल जो होता है ना, स्किन ऑयल, उसको ये विटामिन डी में कन्वर्ट कर देते हैं। आप इसको यहाँ से भी पढ़ सकते हो। सनलाइट में बैठने से क्या होता है, एक इंसान की हेल्थ इंप्रूव होगी। क्यों? क्योंकि जो अल्ट्रावायलेट रेज हैं वो हमारे स्किन ऑयल को कन्वर्ट कर देंगे विटामिन डी के अंदर, ठीक है। आगे चलते एक और बहुत अच्छा क्वेश्चन, साइंस से जुड़ा हुआ क्वेश्चन है। जो बैट्स होते हैं, जिसको हम लोकल लैंग्वेज बोलते हैं चमगादड़, ये जो बैट्स हैं ये रात में भी फ्लाई कर सकते हैं और कोई बर्ड रात के टाइम फ्लाई नहीं करता, बैट्स जो है वो फ्लाई कर सकता है, ठीक है। रीजन क्या है?
क्या रात में जो डार्क में उनकी जो देखने की शक्ति है वो बहुत अच्छी है? क्या वो बहुत कम लाइट को भी, बहुत कम लाइट को यूज करके उड़ सकते हैं? क्या वो एक हाई पिच साउंड क्रिएट करते हैं अल्ट्रासोनिक और इस साउंड के भरोसे उड़ते हैं? या फिर इसमें से कोई भी इस क्वेश्चन का सही आंसर नहीं है, नन ऑफ द अबव। तो क्या रीजन है जिसकी वजह से जो चमगादड़ है, जो बैट है, वो रात में उड़ सकता है? इस क्वेश्चन का स्टूडेंट्स बिल्कुल सही आंसर है कि वो क्या करते हैं ना, आपको ना वो एक अल्ट्रासोनिक साउंड, एक साउंड क्रिएट करते हैं, हम नहीं उसको सुन सकते, अल्ट्रासोनिक को हम सुन नहीं सकते। आप कुछ ऐसा समझो, बैट ना एक तरह की एक साउंड क्रिएट करता है, वो साउंड अगर तो सामने कुछ नहीं होगा तो सीधी चली जाएगी, अगर कोई ऑब्जेक्ट आ गया तो वहां से टकरा के वापस आती है, जिसको बैट सेंस कर लेता है कि अच्छा यहाँ पर कुछ आगे है। इस वजह से वो आप कह लो कहीं ना कहीं इस टेक्नोलॉजी को यूज़ करके जो बैट है वो रात के टाइम पे भी फ्लाई कर सकता है, और कहीं ना कहीं इसी टेक्नोलॉजी को हम सबमरीन्स वगैरह में सोनार के नाम से भी यूज़ करते हैं। ठीक है, ठीक है, आगे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन है नेशनल पोल्यूशन कंट्रोल डे हमारी कंट्री में हर साल किस डेट को ऑब्जर्व किया जाता है, किस डेट को सेलिब्रेट किया जाता है इंडिया में national pollution control day? First of December, second of December, third of December या फिर फोर्थ ऑफ दिसंबर। कोशिश करो students. National pollution control day India में हर साल किस डेट को हम लोग ऑब्जर्व करते हैं? फर्स्ट, सेकंड, थर्ड या फोर्थ ऑफ दिसंबर। ठीक है स्टूडेंट्स, इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर है सेकंड दिसंबर। अब सेकंड दिसंबर को ऐसा हुआ क्या था कि हम लोग national pollution control day observe करते हैं? हुआ क्या था स्टूडेंट्स, असल में Bhopal gas tragedy, Bhopal disaster हमारी कंट्री का सबसे बुरा इंडस्ट्रियल डिजास्टर हुआ था सेकेंड ऑफ दिसंबर। तो सेकेंड और थर्ड ऑफ दिसंबर 1984 में एमपी के भोपाल, मतलब शहर के जस्ट थोड़ा सा बाहर एक प्लांट था, प्लांट यूनियन कार्बाइड कंपनी का था, जो यूके बेस्ड एक फर्म थी। ये फर्म करती क्या थी? ये फर्म पेस्टिसाइड्स बनाती थी। इस प्लांट में बहुत सारे क्वालिटी स्टैंडर्ड्स को ठीक से ना फॉलो करने की वजह से हुआ क्या, एक बहुत पॉइजनस गैस की क्रिएशन होती है जो कि है मिथाइल आइसोसाइनेट। ठीक है, लिखा भी होगा शायद कहीं पर, चलो मैं आपको बताता हूँ। गैस थी मिथाइल आइसोसाइनेट, वो गैस लीक होगी, हज़ारों लोग उस पॉइजनस गैस से मारे गए, लाखों इंजर्ड हुए। ठीक है, तो हमारी कंट्री का वर्स्ट इंडस्ट्रियल डिजास्टर बोला जाता है भोपाल डिजास्टर को। ठीक है, तो ये हुआ था सेकेंड ऑफ दिसंबर को, इसलिए हम लोग इस डिजास्टर की याद में हर साल national pollution control day second of December को ऑब्जर्व करते हैं। ठीक है, ठीक है, दुनिया की वो कौन सी कंट्री है, मतलब ऐसा एग्जैक्टली तो नहीं होता, पर ऑलमोस्ट छः महीने के लिए वहाँ रात रहेगी और छः महीने के वहाँ लाइट रहेगी, ऐसा दुनिया की कौन सी कंट्री के द्वारा ऑब्जर्व मतलब एक्सपीरियंस किया जाता है? क्या ऐसा एक्सपीरियंस किया जाता है नेपाल के द्वारा, तिब्बत के द्वारा, नॉर्वे के द्वारा या आइसलैंड के द्वारा? देखो तिब्बत है ना जो, ये इंडिया और चाइना के बीच में कंट्री एग्जिस्ट करती थी, पर 1950 में चाइना ने इस कंट्री पर अटैक करके अब तिब्बत खत्म हो चुका है, अब तिब्बत एग्जिस्ट नहीं करता। तो ऐसी कौन सी कंट्री है जो एक ऐसा फेज एक्सपीरियंस करती है कि साल का आधा टाइम यहाँ पर बिल्कुल कंप्लीट डार्कनेस है, ऑलमोस्ट, ऐसा नहीं एग्जैक्टली छः महीने, ऑलमोस्ट आधा टाइम यहाँ पर लाइट है। ठीक है, देखो स्टूडेंट्स, जो प्लैनेट अर्थ है ना, प्लैनेट अर्थ में जो इक्वेटर पे कंट्रीज होती हैं और इक्वेटर के आसपास Tropic of Cancer, Tropic of Capricorn के बीच ट्रॉपिकल कंट्रीज को तो प्रॉपर दिन और रात मिलता है, पर जो पोल्स के आसपास की कंट्रीज है वहाँ कई बार ऐसी सिचुएशन बन जाती है। तो इस क्वेश्चन में सबसे क्लोज कौन है पोल के? सबसे क्लोज है स्टूडेंट्स नॉर्वे। जैसे अगर आप प्लैनेट अर्थ को ऊपर से देखोगे, यहाँ से देखोगे अगर प्लैनेट अर्थ को आप, एक सेकेंड, ठीक है, अगर स्टूडेंट्स आप लोग प्लैनेट को ना ऐसे ऊपर से देखोगे प्लैनेट अर्थ को, तो ये प्लैनेट अर्थ का नॉर्थ पोल है। अब अगर आप देखो स्टूडेंट्स जो नॉर्थ पोल है उसके आसपास कौन कौन सी कंट्रीज है, यहाँ रशिया है, फिनलैंड है, स्वीडन है, ये नॉर्वे है। पर नॉर्वे का कुछ पार्ट, ये स्वालबार्ड वाला पार्ट बिल्कुल ही नॉर्थ पोल के पास है। तो इस जगह पे आपको ऐसे ही देखने को मिलेगा कि बहुत लंबे टाइम तक रात रहेगी और बहुत लंबे टाइम तक दिन रहेगा। उसकी उसकी रीज़न ये है कि प्लैनेट अर्थ है ऐसे सीधी नहीं है, थोड़ी टेढ़ी खड़ी हुई है। तो क्योंकि प्लैनेट अर्थ थोड़ी टेढ़ी है तो पोल वाला जो पार्ट है या तो वो सूरज के सामने आ जाता है, बिल्कुल सूरज के पीछे चलाता है। अर्थ अगर अपने एक्सिस पे घूम भी जाएगी ना दिन रात तो भी फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। ठीक है स्टूडेंट्स, आगे चलते हैं। वो कौन सा प्लैनेट है जिसको कि सोलर सिस्टम में ग्रीन प्लैनेट भी बोला जाता है? जैसे हमने क्वेश्चन किया था ब्राइटेस्ट प्लैनेट, तो ब्राइटेस्ट प्लैनेट तो सोलर सिस्टम का होता है वीनस। ग्रीन प्लैनेट किसको बोला जाता है? प्लूटो, वीनस, यूरेनस या मार्स। तो ग्रीन प्लैनेट किस प्लैनेट को बोला जाता है in the solar system? Pluto, Venus, Uranus या मार्स। कोशिश करो स्टूडेंट्स इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने की। इस क्वेश्चन का जो स्टूडेंट्स बिल्कुल ही सही आंसर है, तो सोलर सिस्टम का जो ग्रीन प्लैनेट है वो असल में होता है यूरेनस। तो यूरेनस जो है वो असल में ग्रीन, मतलब ऐसा नहीं एग्जैक्टली ग्रीन भी नहीं होता वो, उसमें ग्रीनिश कलर भी दिखता है। मतलब आपको जैसे पता है ना सारे जो प्लैनेट्स हैं वो सन की लाइट की वजह से हमको दिखते हैं, ठीक है। तो अगर आप देखोगे ना तो कुछ कुछ टाइम पे यूरेनस है जो वो हल्का सा ग्रीनिश दिखता है, इस वजह से इसको ग्रीन प्लैनेट भी बुला लेते हैं, ठीक है। तो यूरेनस इसकी डिस्कवरी हुई थी 1781। डिस्कवरी का मतलब था तो ये सोलर सिस्टम में हमेशा से, इंसान को पता लगा कि अच्छा ऐसा भी एक प्लैनेट है, ठीक है। ये सन से अगर देखो तो सतवां प्लैनेट है, ठीक है। अगर आप ऐसे मर्करी, वीनस, अर्थ, मार्स की तरह शुरू करो तो सेवन्थ प्लैनेट है, ठीक है। और बाकी ठीक है, और तो इतना इंपॉर्टेंट यहाँ कुछ नहीं है, आगे चलते। आपने बहुत बार सुना होगा एफएसएसएआई के बारे में, Food Safety and Standard Authority of India, जो पैक्ड फूड आइटम्स है ना स्टोर्स वगैरह में, मार्केट्स वगैरह में, उसको ये रेगुलेट करता है, उसका क्वालिटी स्टैंडर्ड एफएसएसएआई के द्वारा डिफाइन किया जाता है, ठीक है। रिसेंटली एफएसएसएआई ने एक एनिमल को डिक्लेयर कर दिया है फूड एनिमल, मतलब अब उस जानवर से जो प्रोडक्ट्स वगैरह निकलते हैं उसको ह्यूमन कंजम्पशन के लिए ओके कर दिया गया है। अगर किसी के पास ये जानवर है तो वो इंसान जो है उस जानवर से जो प्रोडक्ट्स वगैरह निकलते हैं उसको मार्केट में बेच भी सकता है। जैसे जो बफेलो है, गोट है, वो ऑलरेडी फूड एनिमल्स हैं। पर अब रिसेंटली क्या एफएसएसएआई ने हिमालयन मस्क डियर को एक फूड एनिमल डिक्लेयर किया है, हिमालयन याक को, हिमालयन ब्लैक बियर को या हिमालयन सेरो को? इसमें से क्या कौन सा जानवर एक फूड एनिमल रिसेंटली डिक्लेयर किया गया है एफएसएसएआई के द्वारा? इस क्वेश्चन का जो स्टूडेंट्स बिल्कुल ही सही आंसर है, यह I hope आपने पक्का इसके बारे में सुना होगा, अब तो काफ़ी दिनों से इसकी डिस्कशन चल रही है। हिमालयन याक, ये ऐसा दिखता है हिमालयन याक। तो एफएसएसएआई ने याक को अप्रूव कर दिया एज फूड एनिमल। तो अब इस याक में से जो प्रोडक्ट्स निकलते हैं जैसे इसका फर, मिल्क, ठीक है, और आ, ये तो बिल्कुल सच बात है, मीट भी, ठीक है। आपको लगेगा कि इससे तो लोग क्या करेंगे, याक्स को मार देंगे, नहीं, लोग क्या करेंगे, बिल्कुल हाई ऑल्टीट्यूड के एरिया में वो याक्स की ब्रीडिंग करेंगे, उनको अपने घर में रखना शुरू करेंगे, जिससे इस जानवर की पॉपुलेशन काफ़ी हद तक स्टेबल हो जाएगी। तो ये रीज़न क्या है, पॉपुलेशन स्टेबल करना, ठीक है। Food safety and standard authority of India 2008 में इसको बनाया गया था। ये हमारी कंट्री में जो पैक्ड फूड आइटम्स उसको रेगुलेट करता है, ठीक है। ठीक है, अच्छा क्वेश्चन है। अर्थ का वो पार्ट बताओ जहां ह्यूमन लाइफ ज़्यादातर एग्जिस्ट करती है, ठीक है। क्या ह्यूमन लाइफ एग्जिस्ट करती है बायोस्फीयर, एटमॉस्फेयर, लिथोस्फीयर या हाइड्रोस्फीयर? अच्छा क्वेश्चन है। अर्थ का वो पार्ट जहां पर ह्यूमन लाइफ एग्जिस्ट करती है, बायोस्फीयर, एटमॉस्फेयर, लिथोस्फीयर या हाइड्रोस्फीयर। इस क्वेश्चन का स्टूडेंट्स बिल्कुल सही आंसर है बायोस्फीयर। देखो तो एटमॉस्फेयर तो बिल्कुल आसमान हो गया, ठीक है, लिथोस्फीयर अर्थ के नीचे, हाइड्रोस्फीयर मतलब ओशन बिल्कुल पानी। तो अर्थ के जो ऊपर का पार्ट है, ठीक है, ये है बायोस्फीयर। और यही आप देखो ज़्यादातर जो लाइफ है वो एग्जिस्ट करती है, मतलब ठीक है ऐसे तो ओशन में भी मरीन एनिमल्स है, पर ह्यूमन जो लाइफ है वो ज़्यादातर बायोस्फीयर में देखने को मिलेगी, इसलिए इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा बायोस्फीयर, ठीक है। ठीक है, नेशनल मिल्क डे हमारी कंट्री में हर साल एक पर्टिकुलर डेट को सेलिब्रेट किया जाता है। कुछ ही दिन पहले ये डेट थी नेशनल मिल्क डे। हमारी कंट्री में आज हम दूध के बहुत बड़े प्रोड्यूसर हैं, उसके पीछे रीजन है वाइट रेवोल्यूशन। एक पूरा रेवोल्यूशन आया था इंडिया में, ठीक है। उस वाइट रेवोल्यूशन को लीड किया था डॉक्टर वर्गीस कुरियन जी ने, फादर ऑफ वाइट रेवोल्यूशन। उनकी बर्थ एनिवर्सरी पे इंडिया में होता है नेशनल मिल्क डे। तो क्या डॉक्टर वर्गीस कुरियन की birth anniversary twenty fourth of November को होती है, ट्वेंटी फिफ्थ, ट्वेंटी सिक्स या ट्वेंटी सेवन्थ ऑफ नवंबर, किस डेट को होती है birth anniversary doctor Verghese Kurien ji की, फादर ऑफ वाइट रेवोल्यूशन? कोशिश करो स्टूडेंट्स, अच्छा क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने की कोशिश करो, ठीक है स्टूडेंट्स। तो डॉक्टर वर्गीस कुरियन जी जो हैं उनकी असल में बर्थ एनिवर्सरी हम लोग हमारी कंट्री में हर साल सेलिब्रेट करते हैं on the date of twenty six of November, और ट्वेंटी सिक्स ऑफ नवंबर को नेशनल मिल्क डे भी इंडिया में होता है, ठीक है। तो डॉक्टर वर्गीस कुरियन जो, जो है उनका जन्म हुआ था 1921 26 ऑफ नवंबर को, ठीक है। जो दुनिया में वर्ल्ड मिल्क डे होता है वो फर्स्ट ऑफ जून को है, जो नेशनल मिल्क डे वो होता है ट्वेंटी सिक्स ऑफ नवंबर को। ये है डॉक्टर वर्गीस कुरियन। जो अमूल ब्रांड है ना, अमूल की फुल फॉर्म है Anand milk union limited. Anand शहर है गुजरात में जहाँ से अमूल शुरू हुआ। अमूल की शुरुआत भी इनके द्वारा ही की गई थी, ठीक है।
ठीक है स्टूडेंट्स, इंडिया ने एक टीम भेजी अपने कुछ साइंटिस्ट की, कुछ जोलॉजिस्ट की। ये टीम को एक पर्टिकुलर कंट्री भेजा गया है। हम क्या देखो, हम ना इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल, इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस की मैन्युफैक्चरिंग बहुत ज़्यादा बढ़ाना चाहते हैं, पर उन सब चीज़ों को बनाने के लिए लिथियम चाहिए और हमारे पास लिथियम के रिजर्व्स नहीं है, इंडिया में ज्योग्राफिकली मिलते नहीं है। तो हम किसी और कंट्री में जाके वहाँ लिथियम की माइनिंग करना चाहते हैं। तो अभी तो हमने टीम भेजी है कि देखो उस कंट्री में जाके सब कुछ ठीक है। क्या ये टीम ऑस्ट्रेलिया गई है, ब्राज़ील गई है, अर्जेंटीना गई है, इजिप्ट है? इनमें से कौन सी कंट्री है जिसके पास काफ़ी बड़े रिजर्व्स हैं लिथियम के? इंडिया के पास लिथियम के रिजर्व्स नहीं है। क्या ऑस्ट्रेलिया के पास काफ़ी ज़्यादा है, ब्राज़ील, अर्जेंटीना या इजिप्ट? कोशिश करो। कहाँ भेजी गई है इंडिया की टीम? ठीक है स्टूडेंट्स, तो मैं आपको बताता हूँ जो इंडियन टीम है उसको भेजा गया country Argentina, South American country. अभी आप देखोगे इनको फाइनल्स में भी फीफा में, ठीक है। तो दुनिया में ना सबसे ज़्यादा जो लिथियम है वो तीन कंट्री में पाया जाता है, अर्जेंटीना, चिले और बोलीविया। यहाँ पर बिल्कुल सेंटर में बनता है लिथियम ट्रायंगल, ठीक है। हमारी जो टीम है जोलॉजिस्ट की वो गई है अर्जेंटीना देखने के लिए कि क्या वहाँ पर माइनिंग वगैरह ठीक से हो सकती है, ठीक है। ऐसा नहीं एग्जैक्टली हमने डिसाइड कर लिया कि वहीं करनी है, अभी तो टीम भेजी गई है, ठीक है। वो कौन सा साल है जिसको डिक्लेयर करवाया गया इंटरनेशनल ईयर ऑफ मिलेट्स? जैसे दुनिया में दिख रहा है कि फूड क्राइसिस आ सकता है, जिस तरह से वॉर वगैरह बहुत कुछ चल रहा है। अब देखो वीट और राइस की प्रोडक्शन में बहुत सारा पानी और बहुत मुश्किल प्रोडक्शन होती है, पर मिलेट्स जैसे जिसके एग्जांपल है बाजरा, मक्की, ये इजीली प्रोड्यूस हो जाते हैं। और ऊपर से फ़ायदा क्या इन सबको प्रोड्यूस करने में कि जो मिलेट्स है ना वो न्यूट्रिशनल ज़्यादा होते हैं वीट और राइस के मुकाबले। तो इंडिया ने सजेस्ट किया दुनिया को कि एक ना साल डिक्लेयर करो इंटरनेशनल ईयर ऑफ मिलेट्स, पूरी दुनिया में इस चीज़ को समझाओ कि क्यों मिलेट्स को अगर उगाया जाएगा तो ज़्यादा अच्छी चीज़ है, ठीक है। तो इंटरनेशनल ईयर ऑफ मिलेट्स क्या 2021 में सेलिब्रेट कर लिया गया, क्या 2022 में, 2023 में या 2025 में? किस ईयर है इंटरनेशनल ईयर ऑफ मिलेट्स? 21, 22, 23 या 25? इस क्वेश्चन का स्टूडेंट्स बिल्कुल सही आंसर है 2023 में दुनिया सेलिब्रेट करेगी अगले साल इंटरनेशनल ईयर ऑफ मिलेट्स। हमारे यहाँ तो ऑलरेडी सेलिब्रेशन शुरू हो भी चुके हैं, ठीक है। ठीक है स्टूडेंट्स, आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन। तो आपने देखा होगा जो एक इतना एनवायरनमेंट चेंज आ रहा है, ग्लोबल वार्मिंग आ रही है, उसमें ग्रीन हाउस गैसेस का बहुत रोल है। जितनी ग्रीन हाउस गैसेस हम ज़्यादा प्रोड्यूस करेंगे उतना ही आप कह लो कि प्लैनेट अर्थ ज़्यादा गर्म, ग्लोबल वार्मिंग बढ़ती रहेगी। पूछा जा रहा है इनमें से कौन सी ग्रीन हाउस गैस नहीं होती? ऑक्सीजन, मीथेन, नाइट्रस ऑक्साइड या कार्बन डाइऑक्साइड। इनमें से सिर्फ एक ग्रीन हाउस गैस नहीं है, बाकी सारी ग्रीन हाउस गैस है। इनमें से कौन सी वो चीज गैस है जिसको ग्रीन हाउस गैस नहीं बोला जाएगा, जो अर्थ को डैमेज नहीं कर रही है, ठीक है। मैं आपको ये बताता हूँ, सबसे डेंजरस ग्रीन हाउस गैस होती है कार्बन डाइऑक्साइड। इसका रिलीज कम से कम रखना पड़ेगा। जब भी हम कोल, पेट्रोल, डीजल कुछ भी बर्न करते हैं, सी ओ टू का रिलीज बहुत ज़्यादा होता है, ठीक है। कौन सी इसमें से एक ग्रीन हाउस गैस नहीं है? ऑक्सीजन। ऑक्सीजन बिल्कुल भी एक ग्रीन हाउस गैस नहीं होती। तो ग्रीन हाउस गैसेस के एग्जाम्पल हैं H two O, C O two, C H four, ozone, ठीक है, ये सब एग्जाम्पल हैं ग्रीन हाउस गैसेस के। ओ टू एग्जाम्पल नहीं होता। ग्रीन हाउस गैसेस की वजह से अर्थ एक ऐसी लेयर क्रिएट हो जाती है जिसकी वजह से अर्थ की जो हीट है वो बाहर नहीं, ट्रैप हो जाती है, हीट रिलीज नहीं हो पाती और अर्थ ज़्यादा गर्म हो रही है, ठीक है। ठीक है स्टूडेंट्स, तो इसके साथ आज की क्लास में जितने क्वेश्चंस वगैरह स्टूडेंट्स मुझे कवर करने थे मैंने कवर स्टूडेंट्स कर दिए। अब एक सेकेंड, ठीक है स्टूडेंट्स, जैसे आप में से काफ़ी सारे स्टूडेंट्स को एक डाउट है कि एग्ज़ाम के लिए current affairs कहाँ से प्रिपेयर करें। बहुत प्रॉब्लम है कि आ, कोई एक सोर्स नहीं मिल रहा, ठीक है, अगर कोई सोर्स मिलता है तो वहाँ सारी चीज़ें अवेलेबल नहीं है। तो स्टूडेंट्स मैं आपको एक सोर्स के बारे में बताता हूँ, ये मैंने आपके लिए प्रिपेयर किया। इसमें वीडियोस, पीडीएफ, नोट्स, एमसीक्यूज, सारा डाटा आपको स्टूडेंट्स एक ही जगह अवेलेबल हो जाएगा। या तो आप क्लास के डिस्क्रिप्शन में जा सकते हो, वहाँ आपको लिंक मिल जाएगा, या फिर सिंपली आप गूगल में जाके सर्च करो Abhipedia dot Abhimanyu dot com. इस वेबसाइट को जब स्टूडेंट्स ऐसे खुल जाएगी तो आपने चूज एग्जाम पे क्लिक करना और जो भी आपका एग्जाम है, जो भी एग्जाम की आप तैयारी करो, आप उसको यहाँ पर सिलेक्ट कर सकते हो। चलो हम ऐसा करते हैं स्टूडेंट्स, हम बैंकिंग में चले जाते हैं, ठीक है, और बैंकिंग एग्जाम्स में हम S B I P O पे चलो क्लिक कर देते हैं, ठीक है। मतलब वैसे तो आप कोई भी अपने हिसाब से चूज़ कर सकते हो जिस भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो। उसके बाद स्टूडेंट्स आपने जब कोई एक एग्जाम पे क्लिक करते हो, आपने यहाँ पे क्लिक करना है वीडियो कोर्सेज पे, ठीक है, क्योंकि जितनी भी current affairs मैंने आपके लिए कवर किए हैं वो वीकली वीडियोज़ में, सारे वीकली वीडियोज़ में बनाए आपके लिए, ठीक है। जब आप स्टूडेंट्स एक बार यहाँ पर वीकली वीडियोज़ पे क्लिक करोगे फिर आपको उस पेज पे ले चलेगा जिस पेज पे सारे वीकली वीडियोज़ वाले कोर्सेज अवेलेबल है, ठीक है। ठीक है, तो सारे S B I P O exam के लिए जितने भी वीडियो कोर्सेज अवेलेबल हैं स्टूडेंट्स वो सारे आपको यहाँ दिखने शुरू हो जाएंगे। इसमें आपको current G K S B I P O का जो कोर्स है वो दिख जाएगा स्टूडेंट्स। आप इस पर क्लिक करो तो जब आप इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर सारा कुछ अवेलेबल हो जाएगा कि कौन कौन सी क्लासेस मैंने आपके लिए बनाई है, कौन कौन से नोट्स, पीडीएफ, सब कुछ स्टूडेंट्स आपको इस एक प्लेटफॉर्म पे अवेलेबल हो जाएगा। ये जो स्टूडेंट्स मैंने आपके लिए कोर्स बनाया इसका जो प्राइस है वो भी आप यहाँ पर चेकआउट कर सकते हो। इस कोर्स को परचेज करके आपको एग्जाम तक current affairs का और कुछ मटेरियल या सोर्स की जरूरत नहीं पड़ेगी, सब कुछ स्टूडेंट्स यहाँ पर एक जगह से अवेलेबल हो जाएगा, ठीक है। तो I hope जो काफ़ी सारे स्टूडेंट्स का डाउट है कि कहाँ से प्रिपेयर करें current affairs को कि सारी जो प्रॉब्लम वो सॉल्व हो सके, I hope वो चीज़ स्टूडेंट्स क्लियर हो चुकी है। मिलते हैं हम अपनी अगली क्लास में, तब तक students thank you and have a very successful day. Thank you students, thank you.